स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir में। साथियों, आप सभी को पता है बिहार में चल रहे प्रारंभिक शिक्षक नियोजन में फर्स्ट चरण और सेकंड चरण की काउंसलिंग पूर्ण रूपेण समाप्त हो चुकी है। इसमें बहुत सारी बाधाएं उत्पन्न हुई है अभी तक, जिसमें कि कई जगहों की काउंसलिंग रद्द हुई है और बहुत सी जगह की चयनित सूची अभी तक अपलोड एनआईसी के पोर्टल पर नहीं किया गया है। इसके लिए शिक्षा विभाग की तरफ से आदेश आया है कि जिसका भी चयनित सूची अभी तक अपलोड नहीं किया गया है उस काउंसलिंग स्थल को रद्द किया जाएगा। इसी के संदर्भ में एक और न्यूज़ आ रही है जो तीसरे चरण से रिलेटेड है। आप समझ सकते हैं कि बिहार में प्रारंभिक शिक्षक नियोजन में चुनाव, जो पंचायती चुनाव है, थर्ड चरण के काउंसलिंग के लिए बाधा उत्पन्न कर सकती है। इसको आप देखिए, आज के न्यूज़पेपर में पब्लिश किया गया है, आप थोड़ा सा समझिए इसको। चलिए आगे बढ़ने से पहले आप अगर चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें, अगर कर ली है तो इसके लिए थैंक यू. देखिए, तीसरे चरण की काउंसलिंग पर पंचायत चुनाव का ग्रहण लगने का आसार। देख रहे हैं, यह पटना से निकलकर न्यूज़ आ रही है। प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए तीसरे चरण की काउंसलिंग पर पंचायत चुनाव का ग्रहण लगने का आसार दिख रहा है। पंचायत शिक्षकों की नियुक्ति के लिए दूसरे चरण एवं की काउंसलिंग की रिपोर्ट 22 जिलों ने शिक्षा विभाग को अब तक सौंप दी है। और वही तीसरे चरण की बात जब जोरों शोरों से चलने ही लगी थी, तब पंचायत नियोजन इस पे एक ग्रहण के रूप में मंडरा रहा है। अतः आप अभी भी प्रयास कर सकते हैं, या ट्विटर कैंपिंग के ज़रिए, या आप पटना के धरातल स्तर पर पहुंचकर कि किसी न किसी तरह आप चार या पाँच या दस रोज़ में थर्ड चरण की काउंसलिंग समाप्त कर पंचायती चुनाव उसके बाद स्टार्ट करवाएं तो हमारी यह प्रयास सफल हो सकती है। नहीं तो इसके थ्रू इस शिक्षक नियोजन के अंतिम प्रक्रिया जो नियुक्ति पत्र योगदान की होती है उसमें भी देरी लग सकती है। अतः आप अगर सजग रहते हैं तो आपको इस नियोजन से जल्द ही छुटकारा मिल सकते हैं और आप एक अच्छे जॉब जो शिक्षक के लिए नियुक्त हो सकते हैं और अपनी योगदान करवा सकते हैं। चलिए, वीडियो में अभी तक बने हैं तो thanks for watching. Please subscribe my channel and share this video your nearest friend and relatives.